नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India. मैं हूँ आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं उत्तराखंड की खास खबरों पर। धर्मनगरी हरिद्वार में 2010 की तर्ज पर भव्य और दिव्य कुंभ का आयोजन किया जाएगा। कनखल स्थित श्री पंचायती अखाड़ा नया उदासीन में कुंभ मेले का लेकर संपन्न हुआ है। अखाड़ा परिषद की बैठक में संतों ने यह निर्णय ले लिया है कि बैठक में मेलाधिकारी के माध्यम से मुख्यमंत्री को भूमि आवंटन, मूलभूत सुविधाएँ और प्रयागराज में माघ मेले की व्यवस्थाओं का निरीक्षण करवाने के लिए पत्र भेजा जाएगा। अब धर्मनगरी में कुंभ मेले कार्यों की 24 घंटे निगरानी की जाएगी। जी हां, कार्यों की रिपोर्ट मेलाधिकारी को सौंपी जाएगी। इसके लिए मेलाधिकारी दीपक रावत ने निगरानी समिति का गठन किया है। वहीं नए घाटों के निर्माण और पुराने घाटों के सौंदर्यीकरण कार्यों के लिए समय सीमा तय कर दी गई है। मेलाधिकारी दीपक रावत ने कुंभ कार्यों को लेकर अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक की है। उत्तराखंड सिंचाई विभाग के अधिकारियों ने मेलाधिकारी ने बताया कि घाटों के सौंदर्यीकरण का काम करीब अड़तालीस फीसदी पूरा कर लिया गया। कृषि कानून के विरोध में दिल्ली कूच कर रहे हैं किसानों के बॉर्डर पर लगाए गए बैरियर पर जमकर झड़प भी हो गई है। सितारगंज में किसानों ने ट्रैक्टर चढ़ाकर बैरिकेड तोड़ दिए हैं। पुलिस ने कुछ दूर तक दोनों वाहनों पर डंडे बरसाए, लेकिन वह पुलिस के हत्थे नहीं चढ़े हैं। झड़प के दौरान एसओ की वर्दी भी फट गई। वर्दी पर लगे स्टार भी किसानों ने नोच डाले हैं। बाजपुर में भी बैरिकेडिंग तोड़कर किसानों ने चार सौ वाहनों का जत्था दिल्ली कूच कर गया है। इसके अलावा कई जगहों पर पुलिस के रोके जाने पर किसान अपने वाहन छोड़कर पैदल ही चल दिए। देहरादून में कोरोना संक्रमण की रफ्तार एक बार फिर से बढ़ती जा रही है। बीते 24 घंटे में चार सौ अड़सठ नए संक्रमित मरीज मिले हैं और 5 मरीजों की मौत भी हो गई है। देहरादून और नैनीताल जिले में रोजाना सबसे ज्यादा संक्रमित सामने आ रहे हैं। कुल संक्रमितों की संख्या नब्बे हजार हो गई है। वहीं 5,510 सक्रिय मरीज का उपचार अभी चल रहा है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों के अनुसार शुक्रवार को चौदह हजार दो सौ उनतालीस सैंपलों की जांच रिपोर्ट नेगेटिव आई है। वहीं देहरादून जिले में सबसे अधिक 160 और नैनीताल में 110 संक्रमित मरीज मिले हैं। हरिद्वार में 26 हैं, ऊधम सिंह नगर में 23, पिथौरागढ़ में बावन मरीज मिले हैं। आयुर्वेद विश्वविद्यालय ने प्राकृतिक तत्वों से एंटीबैक्टीरियल धूपम केक तैयार किया है। विश्वविद्यालय का दावा है कि इसको एक बार जलाने पर बहत्तर घंटे तक बैक्टीरिया नहीं पनपते हैं। ये वातावरण में मौजूद बैक्टीरिया को भी खत्म करता है। विश्वविद्यालय ने इसे अत्यंत गुणकारी उत्पाद बताते हुए पेटेंट के लिए भी भेजा है। धूपम केम को विश्वविद्यालय की औषधि निर्माणशाला में तैयार किया गया है। अब तक इसके नतीजे बेहद उत्साहजनक रहे हैं। मौसम केंद्र देहरादून के पूर्वानुमान के मुताबिक एक बार फिर से राज्य में गढ़वाल क्षेत्र के ऊंचाई वाले हिस्सों में हल्की बारिश और बर्फबारी हो सकती है। बाकी स्थानों पर मौसम ठीक रहेगा। मौसम का यह बदलाव लगातार जारी रहेगा, जिसके चलते प्रशासन अलर्ट पर है और लोगों की मदद करने के लिए हर संभव प्रयास भी किए जा रहे हैं। और वहीं उत्तराखंड के पौड़ी जिले में कोरोना से पहला डॉक्टर की मौत हो गई है। जिला अस्पताल पौड़ी में डॉक्टर मौर्य की एम्स ऋषिकेश में उपचार के दौरान मौत हो गई, जिसके बाद परिवार में हड़कंप मच गया है। फिलहाल अभी भी कोरोना का ग्राफ कम होने का नाम नहीं ले रहा है, जिसके चलते लोगों के सामने रोजी रोटी का भी संकट अब खड़ा होने लगा है।
देहरादून से अलीगढ़, कानपुर, प्रयागराज और लखनऊ गोरखपुर जाने वाले यात्रियों के लिए खबर राहत देने वाली है। रेलवे बोर्ड ने यात्रियों की सुविधा के मद्देनजर देहरादून प्रयागराज लिंक एक्सप्रेस के संचालन को 30 जनवरी तक बढ़ा दिया है। वहीं देहरादून गोरखपुर राप्ती गंगा एक्सप्रेसवे वहीं देहरादून गोरखपुर राप्ती गंगा एक्सप्रेस के संचालन को 1 अप्रैल तक के लिए मंजूरी दे दी है। हालाँकि हरिद्वार और एकड़ रेलवे स्टेशन के बीच रेलवे लाइन का दोहरीकरण के चलते ट्रेनों का संचालन 29 दिसंबर से 5 जनवरी तक के लिए बंद रहेगा। उसके बाद ट्रेनों का संचालन शुरू कर दिया जाएगा। उत्तराखंड के कोटद्वार में टाइल फैक्ट्री के मालिक प्रमोद प्रजापति के घर बदमाशों ने डकैती के दौरान महिलाओं से मारपीट या गाली गलौज नहीं की, बल्कि वारदात से सहमे वृद्ध समेत तीन लोगों को गर्म पानी पिलाया है। डकैती के दौरान बदमाश पूजा घर में रखे पैसे और उनकी बेटी मानसी की गुल्लक के सात हजार रुपए भी ले उड़े हैं। लूटपाट के घटना के बाद बदमाशों ने शोर मचाने पर उन्हें जान से मारने की धमकी भी दी थी। आसपास के सीसीटीवी खंगालने पर पुलिस को यह बात पता चली है कि बदमाश बाइक से घटनास्थल पहुंचे और बाइक से ही फरार हुए हैं। बदमाशों को दबोचने के लिए पुलिस ने छह टीम लगा दी है। दोपहर बाद श्रीनगर से पुलिस की फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट टीम भी कोटद्वार पहुंच गई है, जिसने घर में सभी स्थानों पर फिंगरप्रिंट और आवश्यक सबूत एकत्रित किए। फिलहाल इस बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। ज्यादा खबरों के लिए आप हमारे साथ लगातार बने रहे। नमस्कार।